टोप 5 बेस्टा स्मार्फून in aald 30.univers तौबई अगर आपको एक के लिए स्मार्फून चाहिए अगर आपने मुटी-डास्किंग करनी है अगर आपका पजएट 4500 हो सिर्फ आपके लिए वीडियो को पूरा देखना है इसके पड़ मत करना स्टार्ड करता है वीडियो लेकिन वीडियो साट करने से पहले यार मेरा इंट्रो तो हेलो वाइब मेरा नाम है रबिन डॉबिनॉस तो वैकम टू दी आज लिया दी अन्बॉक्सिंग अपका बहुत बहुत सब्सक्राइब वीडियो को कर दो लाइक करें इंस्टाग्राम पी कलो फॉल यार लिंक आपको डिस् देखने को मिल जा दिया ठीक है उसके सासाथ आपको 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 कैमरे के रिलेटेड स्मार्टफून चाहिए अगर आपको एक डिफ्रेंट डिजान चाहिए तो LG G8X आपके लिए पोफेक्ट डिल हो सकता है अगर आप कोई भी मल्टी डास्किंग करना चाहते हो कोई हैवी एप्लिकेशन इस्टॉल बगरा करना जाते हो अपने स्मार्टफून पे तो भी आप कर सकोगे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली फोन बहुत स्मार्टफून देखने को मिल जाता है यह अगर आप जा सकता है अपने स्मार्टफून को चाहूड करना है आप सकता हो स्मार्टफून को प्रॉब्द हो त्यान में रखने ठीक है storage की बात करूं आपको 60GB RAM मिल जाती है प्लस 120GB storage battery की बात को फोग अगर मिल जाती है camera की बात को एड़ी की बात करूं आपको selfie same देखने को मिलगी 32 मेह बक्सर प्लस 12 मेह बक्सर प्लस 30 मेह बक्सर प्राइस की बात करूं आपको under 30,000 LG G8X normally and easily देखने को मिल जागा तो भई अगर आपने अभी तक नहीं चाओड किया था LG G8X को तो भई मैं आपको दिल से recommend करना चाता हूँ because phone पूरा loaded मिल जाता है चाहे वो camera चाहे वो चाहे वो display एंड चाहे वो design है मतलब चारो ही चीज़ों आपको perfect देखने को मिल जाते है एक पर इसको चाहुड करना अगर आपका budget 30,000 है जा अगर आपका budget 35,000 है भी आगे बात करते है नबर 4 की बात करी है नबर 4 पर मैंने रखा IQ 3 को अगर इस smartphone की बात करूँ सबसे पहले आपको एक 5G smartphone देखने को मिल जाते है इसकी खास है तकी बात को ने इसका तगड़ा पर सैसर इसकी खास है ठीक है आपको snapdragon 865 देखने को मिल जाते है प्लस आपको super amulet display मिल जाते है ज जो कि gorilla glass 6 की production के साथ आती है आप 4K वी recording कर सकतो 30fps पर back camera में एंड यार इसका orange color बहुत सही करता है इसको मैं मतलब suit करता है तो अगर आपने जाना है IQ 3 के और आप जा सकते हैं आपको processor display अच्छा दिखने को मिल जाते है अगर आपने gaming करने है प्लस भई अगर आपने camera के related आ अगर आपको अच्छी display चाहिए और अगर आपको इसका design पसंद आता है आप जा सकते हो IQ 3 की और अभी बात करते है में स्पैसिफिकेशन की आपको deeply पता चल जाएगा तो यह display की बातों को 6.44 इच सुपर Amulet display मिल जाते है प्रसासर की बातों को snapdragon 865 देखने को मिल जाता है storage की बात करूं आपको तीन वीड में देखने को मिलेगा 6GB, 8GB, 12GB जो भी आप लेना चाहते हो आप ले सकते हो प्लस आपको 128GB storage प्लस 256GB storage में देखने को मिल जाता है बैंटरी की बात करूं आपको 4400 damage की बैंटरी मिल जाते है प्लस 55W का fast charger कैमरे की बात करूं आपको कामरा म स्थी में प्लस 30 में आपको 30 में प्लस 30 में प्लस 2 मेखापक्स सेल्फिक की बात करूं आपको 16 मेखापक्स सेल्फी की देखने को मिल जाते है यह में बता दिया IQ 3 के अभी बात करते है अगर आपको एक गेमिंग के लिए smartphone चाहिए तब आपके लिए परफेक्ट डेल हो सकत बहुत पसंद आने वाली है तो यार वीडियो के साथ बने रहना आगे बात करते हैं नंबर फ्री की बात कर लिया है नंबर थ्री पर मैंने रख्या रियल्मी एक्स फिफ्टी प्रो सबसे पहले मैं आपको बताना जाता हूं कि आपको फाफ जी स्मार्ट फून देखने को मिल जाते हैं जो की ग्रीला ग्लास फाफ की प्रडेक्शन के साथ आती है बट अभी मैं आपको बता दू कि इसको मैंने नंबर जो थ्री पर क्यों रखा ठीक है इसका जो कलर जाते हैं डिजाइन आते हैं वो आपको एक नॉर्मल टच देखने को मिलेगा लाइक रियल्मी के फ स्मार्टफोन चाहिए सो दैट्स वाइस का डिजाइन लोग कितनी इची नहीं इतनी खास नहीं है इसलिए मैंने इसको नंबर थ्री पर रखा और कोई भी प्राब्लम फोन में नहीं है वैसे अकॉर्डिंग तो स्पैसिफिकेशन देखा जाए यह स्मार्टफोन भी पूर यह वीडियो शिक्स्ती वीड़ा ने उसका प्राइस थोड़ा सा कम है अगर आपने उसके रोजाना आप जा सकते हो पर सपको टूफिफ्टी स्टीवी स्टोरेज देखने को मिल जाते है बैटरी की बात करूं आपको फोट तूफोन टूहंटेट एमच की बैटरी मिल जात आपको 47,999 के बजल में रियल्मी X50 Pro देखने को मिल जाता है तो यह मेंन स्पेसिफिकेशन में आपको बताव यह रियल्मी X50 Pro के भी तो अगर आपने इस स्मार्टफोन के और जाना है आप इस स्मार्टफोन के और भी जा सकते हो फोट गीमिंग के लिए बैस्ट आफ आफ आपको नॉर्मल देखने को मिलता है अगर आप 15,000 का भी रियल्मी का फोन लोगे ना उसका एंड इसका डिजाइन आपको सेम देखने को मिलेगा जो की सच में एक मानेस पांट हो जाता है कोई बंदा यार 35,000 पिया खर्च करता है तो उसको एक डिजान भी डिफरेंट जा आ जाता है मानेस पांट की भी सीधी बात करता हूं कि आपको फ्रेंट कैमरे में 4K आप्शन तक भी नहीं देखने को मिलता है ठीक है इसका डिस्प्ले बहुत सही है आपको IPS LCD देखने को में जाती जो की 144 रिफ्रेश्ट के साथ आती जो की गुरिला गलास फाब की प्रेक् आपको बहुत पसंद आने वाल है ठीक है तो इसके में स्पैसिफिकेशन की बात कर लेता है तो डिस्प्ले की बात करूं को 6.67 इच IPS LCD देखने को मिल जाती जो की 144 रिफ्रेश्ट के साथ आती जो की गुरिला ग्लास फाब की प्रेशन के साथ देखने को मिल जाती है प्रसा तो यहार में स्पैसिफिकेशन में आपको पूरा लूंटर मेल जाता है अगर आपने स्मार्टफोन के और जाना आप चाह सकते हो ठीक है इस के कलर हो गया है इसका डिजान हो गया इसका कैमरा होग सके डिस्प्ले होगी इसका परसाइसर हो गया आपको पूरा लूटरिड़ी बिल जाता है स्मसेंग लाक्सी सबसे पहले मैं आपको बता दो इसका बजट जो है लेकिन Samsung का भी नया फून लाँच हो गया इसका प्राइज अभी कम होने ही वाला है पक्का होगा शोरूम है 100% शोरूम यार इसका प्राइज आपको 5000 ड्रॉप ही देखने को मिलेगा तो भई अगर आपका बज़र अंडर 35000 है थोड़ा सा वेड़ कर लो अगर आपने मिल जाता है इसका प्राइवेशी सिस्टम बहुत अगरा इसकी डिस्प्ले बहुत अगरी एसका प्रॉसासर बहुत अगरा प्लस इसका डिजान हो गया एंड इसके कलर हो गया आपको बहुत पसंद आने वाले ठीक है अगर भाई मेरा बज़र भी होता ना 35000 तो भाई मैं से स्मार्टफून की और जाता विकर्ज सैमसंग का जो प्राइवेसी सिस्टम होता है अगर आप कोई भी मतलब तो अगर आप कोई भी एप्लिकेशन का इंस्टॉल करते हैं आप सेफली उसको यूज कर सकते हो ठीक है अपने फूटो होगी डॉक्मेंट होगे उसको प्राइवेसी में रख सकते हो एंड इसका कैमरा बहुत अत्त अगड़ा है अगर आपने शूट करना अगर आपने स्टी पर डिस्प्ले मिल जादी जो कि सुपर अमलेट डिस्प्ले जो की वांट ट्वंटी रिफ्रेश्ट के साथ आती है ठीक है तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इसका डिस्प्ले बहुत सही आप प्रसासर की बातों को स्नाप्राइगन एक सिक्स्टी फाव लेखन करूं आपको 4500 डामेश की बैटरी मिल जादे 25 वार्ट का फाचा जर प्लस वालेस चाजिंग भी स्पोर्ट करता है उसके बात यह स्मार्टफोन रिवर्स चाजिंग भी स्पोर्ट करता है कैमरे की बात करों को ट्रिपल कैमरा मिल जाता है ट्रिपल मेगा पक्सल प्लस आप 8K वीडियो र्कॉर्डिंग कर सकते हो सैल्फी की बात करूं आपको 32 में अकसर सैल्फी मिल जा दिया जिस पे आप 4K वीडियो र्कॉर्डिंग कर सकते हो तो यह में स्पेसिफिकेशन में आपको सैंप्सिंग गलक्सी S20 FE के भी बता दिये तो भाई अगर आपका बज आपके साथ शेयर करेंगे तो तो तेंक यू